चंबल में खूंखार डकैतों में से एक नाम ऐसा उभरा जिसने बाकी सब नामों की चमक को फीका कर दिया। नाम था Mohar Singh का। कभी चंबल के बीहड़ में राज करने वाला ये डकैत मौत से आखिरकार हार गया। लंबे समय से बीमार बयानबे साल के Mohar Singh ने मंगलवार सुबह नौ बजे अंतिम सांस ली।
ये सत्तर साल पहले एक भरा पूरा गांव था, लेकिन अब सिर्फ बीहड़ ही बीहड़ है। गांव अब इससे लगभग एक किलोमीटर दूर जाकर बस गया है और पुराना गांव बिसुली नदी के कछार में समा गया है। लेकिन इसी गांव से शुरू हुई एक डाकू Mohar Singh की कहानी। मोहर की जिंदगी में अपनी छोटी सी जमीन को बचाने की जंग थी और नाकामयाब Mohar Singh की जिंदगी बीहड़ में भटक गई, जहां हजारों डाकुओं को पनाह देने वाले चंबल के बीहड़ में मानसिंह के बाद सबसे बड़ा नाम था Mohar Singh का। Mohar Singh, जिसके पास डेढ़ सौ से भी ज्यादा डाकू थे, उत्तर प्रदेश, Madhya Pradesh और राजस्थान की पुलिस फाइलों में ई वन यानी दुश्मन नंबर एक के तौर पर दर्ज था। उन्नीस सौ साठ में अपराध की शुरुआत करने वाले Mohar Singh ने इतना आतंक मचा दिया था कि पुलिस चंबल में घुसने तक से खौफ खाने लगी थी। Mohar Singh एक छोटा सा किसान था, जिंदगी मजे से चल रही थी, लेकिन उसकी जमीन का कुछ हिस्सा दूसरे परिवार ने दबा लिया। पुलिस ने भी साथ नहीं दिया। उसके बाद दूसरे पक्ष ने Mohar Singh के साथ मारपीट भी कर दी। परेशान होकर Mohar Singh ने चंबल की आखिरी रीति अपनाई और बागी बन गए। Mohar Singh और उसके गैंग पर बारह लाख का इनाम घोषित था, लेकिन बहू बेटी को छेड़ने या परेशान करने का कोई मामला कभी कहीं दर्ज नहीं हुआ। Mohar Singh ने उन्नीस सौ बहत्तर में अपने गिरोह के साथ पगारा बांध पर जयप्रकाश नारायण से मुलाकात की और फिर चौदह अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर को गांधी सेवा आश्रम जौरा जिला मुरैना में अपने साथियों सहित गांधी जी की तस्वीर के सामने हथियार रखकर आत्मसमर्पण कर दिया। Dilip Soni, I B C twenty four, Bhind.